सर, आप लोगों की सरकार बने हुए दस महीने हो गए, अभी तक नौकरियाँ नहीं मिली है, ऐसा सवाल उठने लगे हैं।
हमसे कृपया यह वाला प्रश्न न पूछें। हम bihar के मैक्सिमम जिला में हम कृषि सलाहकार की डिग्री बांट के आए ना नौकरी। कृषि मंत्री होने के नाते जो है कृषि सलाहकार की बहाली किया। एक मिनट सुन लीजिए, बीजेपी बीजेपी को झूठ बोलने के अलावा कुछ आता है क्या?
बीजेपी कह रहे थे कि हाँ इसमें।
कभी भी वो सत्य जहाँ पे जो लोकतंत्र का मंदिर है, जहाँ पे जनता हमेशा सत्य सुनना पसंद करती है, वहाँ पे ना झूठा वीडियो दिखा रहे थे। उस मंदिर का भी इन्होंने जो है आत्मा को दुखाया। पूरे देश में सिंगल आप जो है रामविलास पासवान थे जिन्होंने आवाज़ उठाया कि भाई आरएसएस पे बैन लगाओ, आतंकवादी घोषित करो। कोई भाजपा के साथियों से मैं चैलेंज करता हूं कि जब जब सदन चला रामविलास पासवान का क्लिप निकालिए, उन्होंने ही मांग उठाया था कि आरएसएस का बैन करो। आज उनका बेटा अपनी राजनीति चमकाने के लिए उनके साथ है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ तबजीत सिंह। bihar में महागठबंधन सरकार बने हुए दस महीने हो गए और अब सवाल उठने लगा है कि जब महागठबंधन की सरकार बनी थी तो रोजगार और नौकरियां की बात करने पर यह सरकार बनी थी और नीतीश कुमार ने भी कहा था कि दस लाख रोजगार देंगे और वहीं Tejashwi Yadav ने कहा था कि दस लाख नौकरियां देंगे, लेकिन अभी तक दस महीने हो गए, एक भी नौकरी नहीं मिला है, ऐसा सवाल उठने लगा। इसी बात करने के लिए हमारे साथ हैं bihar सरकार के कृषि मंत्री Kumar Sarvjeet जी। सर, आप लोगों की सरकार बने हुए दस महीने हो गए, अभी तक नौकरियां नहीं मिली है, ऐसा सवाल उठने लगे हैं।
हमसे कृपया यह वाला प्रश्न न पूछें। हम bihar के मैक्सिमम जिला में हम कृषि सलाहकार की डिग्री बांट के आए ना नौकरी। कृषि मंत्री होने के नाते पूरे bihar में सभी जिला में हमने जो है कृषि सलाहकार की बहाली किया।
लेकिन बीजेपी कह रहे थे कि हाँ इसमें।
एक मिनट सुन लीजिए, बीजेपी बीजेपी को झूठ बोलने के अलावा कुछ आता है क्या? कभी भी वो सत्य जहाँ पे जो लोकतंत्र का मंदिर है, जहाँ पे जनता हमेशा सत्य सुनना पसंद करती है, वहाँ पे ना झूठा वीडियो दिखा रहे थे। उस मंदिर का भी इन्होंने जो है आत्मा को दुखाया। हम कृषि मंत्री होने के नाते पूरे bihar में किसान सलाहकार की बहाली किया।
तीस तारीख को एटीएम बीटीएम का लास्ट बहाली हो जाएगा, ख़त्म। और इसी बापू सभागार में दो हज़ार लोगों को हम नौकरियां का सर्टिफिकेट माननीय bihar के डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री के नेतृत्व में बांटेंगे। ये इस महीना की उपलब्धि बता रहा हूँ। दो हज़ार से ज़्यादा नौकरियां बापू सभागार में अगले महीने फर्स्ट वीक तक मैं बापू सभागार में बांट दूंगा। फिर हमारे पास बीओ की बहाली निकली अभी आठ सौ, आठ से नौ सौ, फिर उसको देंगे। नौ हज़ार बहालियाँ हमने दिया है बीपीएससी को, एसएससी को, कि इसको जल्दी से फाइनल करके और पेपर में निकालिए। एक लाख पचासी हज़ार जो है बहाली हो रही है शिक्षकों की। अब जो है इन लोग क्या किए कि जब हम अच्छा बहाली माने अच्छे शिक्षक को हम लाना चाहे, और जो वर्तमान में हैं वो भी अच्छे हैं, उनको भी हम लोगों ने कहा है कि एग्ज़ाम बीपीएससी ले रहा है, आप लोग बैठ जाइए और बैठ करके कंपटीशन निकाल लीजिए, वही वेतनमान हो जाइए, और नहीं तो आप जैसे हैं वैसे बढ़ाते रहिए, हमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन हमारा और तेजस्वी जी का और सरकार का ये नैतिक जिम्मेवारी बनता है कि हर हालत में गांव के गरीब बच्चे को हम अच्छी शिक्षा दें। फराटेदार अंग्रेजी, मैथमेटिक्स, साइंस, आर्ट जो भी है, वो बेचारा गरीब का बेटा को पता है कुछ, जाति धर्म पार्टियां है उसको कुछ पता, बेचारा दिन भर गांव में गुल्ली डंडा खेलता है। अगर हम उसको कहे कि हम बेहतर टीचर आपके लिए जो है, जो कमी है उसको हम पूरा कर देते हैं, सिर्फ बहाली की प्रक्रिया हमने बदल दिया, शिक्षक जो पहले थे वही रहेंगे, अभी जो हम प्रक्रिया बदलें उसके तहत बच्चे पढ़ेंगे। अगर गरीब का बेटा कोई पढ़ेगा तो किसी को तकलीफ है नहीं होना चाहिए।
लेकिन सर आप शिक्षक नियमावली के बात बोल रहे हैं तो लेकिन आपके ही कई घटक दल हैं जो इसका विरोध भी कर रहे हैं नई शिक्षक नियमावली का, कह रहे हैं कि जो नियोजित शिक्षक है।
अच्छा, एक, अच्छा, एक चीज़, एक, एक चीज़ बताइए, इस धरती पर कोई ऐसा व्यक्ति है अच्छा काम करने से थोड़ा बहुत तो विरोध होगा ना? ये तो ह्यूमन नेचर है ना, ये इंसान का नेचर है, ये चलते रहेगा।
लेकिन सरकार में
दस पार्टियां हम लोग अगर हैं तो दस की अलग-अलग मन होती है, लेकिन हम लोग साथ हैं और हम बहाली कर रहे हैं, हम युवाओं को रोज़गार दे रहे हैं। अभी मुझे नहीं लगता है कभी भी मेरी राजनीतिक जीवन में आज तक किसी चैनल में हमने ये डिबेट नहीं देखा कि देश के भाजपा शासित राज्य और प्रधानमंत्री ने देश के कितने युवाओं को नौकरी बांटा।
कभी डिबेट दिखा दीजिए।
वो भी तो
हाँ, डिबेट देखा है हमने, बहुत अच्छा अच्छा इनका डिबेट देखा है, जो देश के लोगों ने इनको बहुत आशीर्वाद दिया। क्या कहा डिबेट में? देखिए देखिए मस्जिद में मुसलमानों ने थूक फेंक दिया, कोविड फैल गया। तो इसकी डिबेट जो मैंने देखा, मुझे लगा कि भाई क्या यह क्वालिटी है डिबेट का। हम किसान के लिए काम कर रहे हैं ना। देश का पहला राज्य है जो 600 करोड़ हम किसानों को हम जो है बांट दिया, पैसा की सुखाड़ हो गया तो कभी ओलावृष्ट हो गया, हम किसान के लिए काम कर रहे हैं। कभी भारत सरकार से पैसा नहीं देते हैं। पिछले बार किसानों की ट्रेनिंग के लिए हमने अपने बामेती से भेजवाया कि 60 करोड़ रुपया हमको चाहिए, 15 करोड़ रुपया मिला। और फिर अब जब हमने कहा कि किसानों के लिए हमको इतना पैसा चाहिए, 60 करोड़ जो मेरा डिमांड था उसको घटा के 48 करोड़ कर दिया। क्या बात करेंगे इन लोग।
सर अब राजनीतिक क्वेश्चन लेंगे। 2024 का लोकसभा चुनाव नज़दीक आने वाला है। अब कहीं ना कहीं दलितों वोटों को लुभाने की कोशिश किया जा रहा है। जो Chirag paswan है वो भी अब एनडीए के गठबंधन में जुड़ते हुए दिख रहे हैं। और वहीं बात करें तो जीतन राम मांझी भी अब लगते हैं डगमगाते हुए दिख रहे हैं। कभी कह रहे हैं कि हमें पाँच सीट देंगे नीतीश कुमार, नहीं तो हम जिधर भी जाएंगे उधर ही हम जीतते जीतते हैं। तो कहीं ना कहीं अब बीजेपी की तरफ से उनका पलड़ा जा रहा है।
देखिए, चूँकि वो गठबंधन में है, यह तय करना माननीय मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री का होता है। सवाल जहाँ तक है दलितों का, तो मैं इतना जानता हूँ कि यह देश के दलित के साथ साथ सभी जाति धर्मों के लोगों ने समझ लिया है कि यह दल जो है कोई काम वाम करेगा नहीं, मंदिर मस्जिद का बात करके सबको लड़वा देगा। अब ये बताइए कि जिस देश में दलित गरीब गुरबा का स्कूल टूटा फूटा हो, पानी टपकता हो, वो उसकी बात नहीं करते। तो जिस देश में शिक्षा के मंदिर से बढ़िया देवता का मंदिर हो, वह देश कैसे तरक्की करेगा?
लेकिन वो तो सवाल खड़ा करते हैं कि तैंतीस साल से तो भाई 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 का रहा राज, लेकिन दलितों को कहाँ इस तैंतीस साल में काम मिला है, रोजगार मिला है?
जो ये जो बोल रहा है, ये हम कोई दलित का बेटा नहीं है तो क्या है?
बीजेपी सवाल उठा रहे हैं।
दलित के बेटा न है हम, और हम काम कर रहे हैं गरीब किसाने के लिए ना। हम सिर्फ काम पे भरोसा रहता है, हम लोग ज़्यादा अकबक बकबक नहीं करते हैं। काम हम करेंगे गरीबों के लिए, अकलियत के लिए। अब बेचारा एक चीज़ बताइए, भाजपा का इस देश का एक नेता सिर्फ हमको बता दे कि पूरे हिंदुस्तान में वो हमको घुमाए और कहीं से भी एक मट्टी उठा ले और उसकी खुशबू जो है वो भी ले ले, हमको भी दे दे, उस मिट्टी में से कोई हिंदू मुसलमान की खुशबू आती है कि नहीं? अरे वह हिंदुस्तान का ना खुशबू आएगा, हिंदू और मुसलमान की खुशबू आएगी। इसी मिट्टी पे हम भी जन्मे, इसी मिट्टी पे जो अकलियत के भाई भी जन्मे, इसी मिट्टी पे दलित भी जन्मे और इसी मिट्टी पे अपर कास्ट के लोग भी जन्मे।
तो ये भाईचारा कब स्थापित होगा? सबको मिलकर के देश के बारे में सोचना है ना।
लेकिन bihar की राजनीतिक में जाति काफ़ी मायने रखता है, तो क्या सर किधर लगता है कि दलित किधर है, महागठबंधन या एनडीए तरफ है?
मैं तो आपको, मैं आपको, मैं आपको दावे के साथ बता सकता हूँ कि इस बार bihar का एक एक दलित और देश का एक एक दलित महागठबंधन दो पहलू हो गया है अब देश में। एक है दल जो चाहता है कि देश में अमन और चमन, अमन हो, चैन हो, खुशहाली हो, तरक्की वाला देश हो, और एक दल है जो सिर्फ हिंदू और मुसलमान की बात करता है। अब ये परिस्थिति उत्पन्न हुई है कि अब देश के युवाओं को तय करना पड़ेगा कि क्या देश को बांटने वाले दल के साथ रहना है, हिंदू मुसलमान करने वाले के साथ रहना है, कि देश की खुशहाली लाने वाले लोग के साथ रहना है।
लेकिन सवाल ये है सर कि जिस तरह से कहा जाए कि bihar में सबसे बड़े नेता दलित के माने जाते थे रामविलास पासवान, अब उनके बेटे हैं Chirag paswan जो एनडीए की तरफ है,
अच्छा, अच्छा सवाल आप, हम अब उतना ही मैं आपको जवाब देते हैं। जब से यह सदन चला और सदन में जब से माननीय रामविलास पासवान थे, पूरे देश में सिंगल आप जो है रामविलास पासवान थे जिन्होंने आवाज़ उठाया कि भाई आरएसएस पे बैन लगाओ, आतंकवादी घोषित करो। कोई भाजपा के साथियों से मैं चैलेंज करता हूं कि जब जब सदन चला रामविलास पासवान का क्लिप निकालिए, उन्होंने ही मांग उठाया था कि आरएसएस का बैन करो। आज उनका बेटा अपनी राजनीति चमकाने के लिए उनके साथ है, तो देश का लोग सब देख रहा है। अरे दलितों की बात करनी चाहिए ना। हम कृषि मंत्री हैं और हम दलित हैं, कभी तो नहीं आए हमारे पास कि जरा ये गरीब के लिए काम कर दीजिए। कभी उन्होंने bihar के किसानों का कोई सुझाव नहीं दिया मुझे। इस बात का मुझे अफसोस है। अगर उनके पिताजी होते तो ज़रूर हमको टेलीफोन करके और जो है दलितों का और किसानों का सुझाव देते। कहाँ दिया उन्होंने? एक पत्र जरा बता दे, वो हम लिखे हमको कि भाई तुम भी पासवान का बेटा हो, हम भी पासवान के बेटा हैं, जरा bihar के किसानों के लिए कुछ कर देना है आपको। ये तो कह सकते हैं ना कि नहीं कह सकते हैं? ये कहने में कोई मुकदमा होता है, कोई अपराध है? सुझाव दे दीजिए ना। इतने बड़े आप नेता हैं, bihar के किसान की बात नहीं कर सकते हैं? सुझाव दीजिए हमको, दलितों के लिए सुझाव दीजिए। मैं जब बना, सारी योजना में हमने रिजर्वेशन ला दिया। सारी योजना जितनी कृषि विभाग की योजना चलेगी, अब सब में रिजर्वेशन होगा। दलितों के अलग से हिस्सेदारी होगी, पिछड़ों की अलग से हिस्सेदारी होगी, अकलियत की हिस्सेदारी होगी, पिछड़ों की हिस्सेदारी होगी।
यानी Chirag paswan है जो राजनीतिक सिर्फ चमका रहे हैं एनडीए में जाकर, दलितों के बारे में नहीं सोचते हैं।
कह तो दिया कि एक दलित का बेटा पूरे विभाग में सभी योजनाओं में रिजर्वेशन ला दिया।
और दूसरा क्या कह रहे हैं, सुझाव भी नहीं दे रहे हैं। बधाई देना चाहिए था कि भाई आपने रिजर्वेशन ला दिया, आपको बधाई हो। बधाई देने में कोई अगर समाज है, कोई दलित का बेटा मंत्री बना है और मैंने सारी योजना में रिजर्वेशन ला दिया, बधाई देने में पाप हो जाएगा क्या? और जरा वो बता दें, पूरे bihar का एक एग्जाम्पल बता दें उन्होंने दलितों के लिए क्या किया। जिसके पिताजी सदैव दलितों के लिए लड़े, आज उनका बेटा दलित विरोधी पार्टी में है। और भाजपा की सरकार ने दलितों के लिए क्या किया, जरा हमको बताइए। अगर रिजर्वेशन ही लाया गया महिलाओं का, दलितों का, तो नीतीश जी ने न किया। कोई है रोल उनका? कभी भी bihar सरकार को Chirag paswan ने क्या कभी सुझाव दिया कि दलितों के लिए काम करना चाहिए? बताइए हमको।
यानी 2024 में Chirag paswan को मालूम चल जाएगा कि दलित किसके तरफ है।
2020 में जब चुनाव हो रहा था तो एक चीज़ हमको आज तक समझ में नहीं आया कि जब लोकसभा का चुनाव होता है तो चिराग जी जो हैं किसी न किसी दल के साथ मिल के लड़ते हैं कि हम सांसद बन जाएं। और जब विधानसभा होता है, जब किसी गरीब दलित के बेटा को विधानसभा पहुंचना होता है तो बोलते हैं अकेले लड़ो। इसका हमको भाई थोड़ा समझाना पड़ेगा। या तो पूरे देश के लोगों को बताएं कि लोकसभा में हम गठबंधन में क्यों लड़ते हैं और विधानसभा में हम गरीब के बेटा को विधानसभा न पहुंचे इसलिए अकेले क्यों लड़ते हैं, ये उनको बताना चाहिए।
चलिए, ये थे हमारे साथ bihar सरकार के मंत्री kumar sarvjeet. उन्होंने साफ तौर पर Chirag paswan से सवाल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो किसी गठबंधन के साथ लड़ते हैं और जब विधानसभा के चुनाव होते हैं तो दलितों को क्यों कहते हैं अकेले लड़ने का है। तो सवाल का जवाब पहले दीजिए Chirag paswan. इस तमाम खबरों को News4Nation के साथ नमस्कार।